और वहीं जिले के रामगंज मंडी थाना क्षेत्र के खैराबाद कस्बे में बिजली चोरी पर कार्रवाई और सतर्कता की जांच करने गए डिस्कॉम के अधिकारियों के साथ बदसलूकी और मारपीट का मामला सामने आया और वीसीआर भरने पर स्थानीय व्यक्ति ने लोगों के साथ मिलकर हेल्पर को थप्पड़ मारे और फिर उसे 10 मिनट तक छत पर बंधक बनाए रखा और अधिकारियों से बदसलूकी की गई और टीम के सदस्यों के कॉलर और गिरबान पकड़कर मारपीट की गई और इसके बाद लोगों ने बीच बचाव किया और इस मामले में अधिकारियों की रिपोर्ट के बाद पुलिस ने राजकाज में बाधा का केस दर्ज किया है। दरअसल शनिवार को डिस्कॉम की टीम बिजली चोरी और सतर्कता की जांच करने कस्बे में गई थी और टीम में रामगंजा मंडी सिटी जैन रितेश, ग्रामीण जैन हरीश, लाइनमैन शांतनु महेंद्र बलरा और हेल्पर गोवर्धन शामिल थे। और जांच के दौरान कसाई मोहल्ले में रईस खान के घर में अवैध रूप से तारों पर आंकड़े डाले गए और डिस्कॉम की टीम मौके पर जाकर अवैध रूप से डाले गए आंकड़ों के सबूत के रूप में फोटो और वीडियो लिया और इसके बाद बिजली चोरी करने पर कार्रवाई करने लगे। और वहीं बताया जा रहा है कि टीम ने सैंतीस हजार रुपये की वीसीआर भरी थी और इससे गुस्साए परिजनों ने ग्रामीण और सिटी जैन के साथ गाली गलौज शुरू कर दी और उनके हाथों से दस्तावेज भी छीन लिए गए और हेल्पर गोवर्धन के थप्पड़ मारे और हेल्पर गोवर्धन को छत पर बंधक भी बनाया गया और उसकी कॉलर पकड़ के रखी गई और करीब 10 मिनट तक हेल्पर को बंधक बना के रखा गया। और इसी दौरान टीम में शामिल लोग समझाइश करते रहे और साथ ही घटना का वीडियो भी रिकॉर्ड करते रहे और रईस और उसके बेटे मुन्ना सहयोगी अनवर ने कार्रवाई करने वाली टीम और अधिकारियों के सरकारी काम में बाधा पैदा किया। और वहीं डिस्कॉम की टीम ने थाने जाकर शिकायत दर्ज करवाई और घटना से जुड़े वीडियो पुलिस को दिए गए हैं। और वहीं रामगंज मंडी सीआई सत्यनारायण मालवन ने बताया कि इस मामले में केस दर्ज कर लिया गया और आरोपियों को जल्द गिरफ्तार किया जाएगा। और वहीं जिले में अवैध हथियारों की सप्लाई और फायरिंग कर दहशत फैलाने वाले शातिर बदमाश हनुमान धाकड़ को आखिरकार पुलिस की स्पेशल टीम ने शनिवार को जोधपुर से गिरफ्तार कर लिया और पुलिस मोस्ट वांटेड बदमाश हनुमान जाखड़ की पिछले दो महीनों से तलाश कर रही थी और पुलिस के पहुंचने से पहले ही शातिर बार बार अपना ठिकाना बदल लेता था। और भीमगंज थाना प्रभारी सुरजीत सिंह ने बताया कि शनिवार को पुलिस को सूचना मिली और फायरिंग और हथियार सप्लाई में वांछित बदमाश हनुमान धाकड़ जोधपुर के कमला नेहरू अस्पताल के पीछे छिपा है और सूचना पर पुलिस टीम ने तुरंत जोधपुर पहुंचकर दबिश दी और आरोपी हनुमान धाकड़ को पकड़कर डांगियावासल थाने ले गई, जिसके बाद जोधपुर से भीलवाड़ा लाया गया और शातिर आरोपी ने शहर के प्रतापनगर थाना क्षेत्र के आजाद नगर में तीन अक्टूबर को दिन दिहाड़े फायरिंग की थी और आरोपी ने काछोला थाना क्षेत्र के धामनिया गांव के खाकला व्यापारी की गला रेत कर हत्या कर देने के बाद फायरिंग कर भागे बदमाशों को अवैध हथियार उपलब्ध करवाया था और तब से ये फरार भी चल रहा था और कई थानों में इसके खिलाफ कई मामले भी दर्ज किए हुए हैं।